आज हम बात करेंगे आरा विधानसवा चेत्र की बात करेंगे आरा विधानसवा नर्वाचन चेत्र भोजपूर्जुले के अंतरगत आता है यहां आरा संसदिये चेत्र का भाग है इस विधानसवा का निर्मान साल 1951 में गवा था इस विधानसवा की राजुनीती इतिहास को देखे तो यहां पर सबसे ज्यादा समय तक भाजपा का कबजा रहा है वर्तमान में आरा विधानसवा में भाजपा की लड़ाई माले के साथ है यहां भाजपा की तरफ से अमरेंद्र प्रताप सिंग है तो वही माले की तरफ से कयामुदीन अंसारी है अब आईए आरा विधानसवा चेत्र के राजुनेतिक अतिहास को विस्तार से जानते हैं तो बात सबसे पहले साल 2015 विधानसवा चुनाव की आरा विधानसवा सीट पर साल 2015 में भाजपा और राजपा के बीच करा मुगाबला रहा था आपको बता दे कि 2015 विधानसवा चुनाव में नितीश कुमार की पार्टी महागटपंदन के साथ चुनावी मैदान में थी भाजपा के टिकेट पर अमरेंदर प्रताप सिंग खड़े हुए थे वहीं राजुत के टिकेट पर अनवर आलम को टिकेट मिला था तो इस चुनाव में 666 वोटों से अमरेंदर प्रताप सिंग बधायक होने से चूग गये थे आंकडों को देखते वे ग्यात होता है कि इस सीट पर सुई की नोक पर मुकाबला रहा था अब बात करते हैं विधानसवा चुनाव साल 2010 की साल 2010 के चुनाव परिणाव को देखा जाए तो इस चुनाव में भाजपा और लोजपा के भी चुनावी जंग रही थे भाजपा ने अपने प्रतियाशी अमरेंदर प्रताप सिंग को तारा था वहीं लोजपा के कुमार सिंग को टिकेट दिया गया था कुमार सिंग को यहां 37,564 वोट मिले थे और अमरेंद प्रताप सिंग को 56,504 वोट हासिल हुए थे अमरेंद प्रताप सिंग 18,944 वोट से जीत गये थे वहीं बात करें साल 2005 और 2000 विधान सभा चुनाव की तो साल 2005 और 2000 के चुनाव परिणाम की बात करें तो इस चुनाव में भी भाजपा का कबजा रहा था भाजपा के टिकेट पर अमरेंद प्रताप सिंग चुनावी मैदान नोत्रे थे और दोनों ही बार विधायक निर्वाचित किये गये थे अब बात 1995 विधान सभा चुनाव की अब हम चुनावी साल 1995 की तरफ चले तो इस चुनावी साल में आरा सीट पर जनतादल का कबजा रहा था आरा के सीट से अब्दुल मलिक विधायक निर्वाचित हुए थे वहीं बात 1990 विधान सभाद चुनाव की करे तो जनतादल ही विजेता रही थी जनतादल के टिकेट से वशिष नारायन सिंग विधायक चुनेगे थे खेतर के विकास कारियों की बात करे तो कई महत्वपून कारियों को पूरा किया जा चुका है सौन दर्य करन पर विशेज ध्यान दिया गया है जिसकी प्रसंचा सभी के जुबान पर है पार्क का नेर्मान हुआ है सरकारी कारियाले का जिर्नो धार हुआ है सडक पर लाइट की पूरी विवस्था की जा चुकी है चौक चौराहे पर भी अच्छी विवस्था की गई है इसके अलावा भी कई आवशक कार्यों को पूरा करवाए गया है चुनावी मुद्धों को अगर हम देखे तो जल्दमाव और जाम की समस्या एहम है इसके अलावा फुटपाथ पर अवैद कबजा है जिससे लोग मुक्ती चाहते हैं साफ सफाई दुरुस्त नहीं है कच्रे के धेर इधर उधर पड़े रहते हैं इलाके में इंजीनिरिंग और मेडिकल कॉलिज का मुद्धा महतपूर्ण है जिसकी सानिय जन्ता लगातार मांग बनाती रही है विधानसवा चुनाव 2020 में इस बार NDA का सीधा मुकाबला महागट बंधन के साथ है पिश्वे विधानसवा चुनाव में नितीश कुमार की पार्टी महागट बंधन के साथ ही लेकिन इस बार वो फिर से NDA के साथ है ऐसे में आरा की हसीट भाजपा के पास गई है वहीं भाजपा की परंपरागत सीटों के रूप में जाना जाता है इस सीट पर भाजपा के अमरेंद प्रताप से 2000 से 2010 तक जीटते आए हैं 2015 में राजप के उमिदवार अनवर आलम को जीत मिली थी लेकिन इस बार यानि की 2020 स्वधान सभाजणाव में महागटपंदन की तरफ से यह सीट माले के हिस्से में चली गई है ऐसे में अब आरा सीट पर भाजपा की सीधी रडाई माले से है भाजपा ने अमरेद्र प्रताप सिंग पर एक बार फिर से भरोसा जताते वे उन्हें टिकेट दिया है महिमाले ने इस बार कयामुदीन अंसारी को टिकेट दिया है राजुनेतिक जानकारों की माने तो आरा की सीट अब भाजपा के लिए आसान हो गई है साल 2010 में आरा से राजुत के उमिद्वार अनवर आलम चाह रहे थे कि उन्हें फिर से महागटबंधन में टिकेट मिले टिकेट को लेकर वो अपने समर्थकों के साथ कई दिनों से पटना में डेरा भी जमाय हुए थे और नेत्रित्व के साथ लगातार संपर्क साधने की कोशिश में जुटे वे थे लेकिन उनकी बात नहीं बन पाई और यह सीट महागटबंधन के साथ ही माले के खाते में चली गई जहां डॉक्टरों ने बताये कि उनको हार्ट अटेक आया है आज के इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद